दोस्तों, दिल्ली के कुछ बहुत ही अच्छे स्कूलों में टीचर्स के रिक्रूटमेंट की वैकेंसी आई है, जिसकी चर्चा हम आज करेंगे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो लोग टीचर बनना चाहते हैं और उनका मेन एम होता है कि सरकारी नौकरी मिल जाए तो बहुत अच्छा हो, लेकिन ये भी सच है कि सरकारी नौकरी की वैकेंसी हमेशा नहीं निकलती है और जब निकलेगी तो आप जरूर भरेंगे और हम भी आपके लिए वो सूचना लेके आएंगे। लेकिन तब तक अगर दिल्ली के कुछ अच्छे पब्लिक स्कूल्स में आपको टीचर के रूप में जॉब करने का मौका मिलता है तो ये एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी होगा। सभी सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसीज हैं, मेल फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स भी एलिजिबल हैं और कई जगह तो ये भी बताया गया है कि सीटेट भी रिक्वायर्ड नहीं है। तो किन स्कूलों में वैकेंसी आई है और किस सब्जेक्ट में, इन सब चीजों की चर्चा एक एक करके कर लेते हैं। आप लोग धैर्य के साथ इस पूरे वीडियो को देखिए और अपने मनपसंद और क्वालिफिकेशन के अनुसार फॉर्म जरूर भरिए और टेस्ट जरूर अपियर कीजिए। सबसे पहला जो वैकेंसी है ये आप देख सकते हैं, दी मदर्स इंटरनेशनल स्कूल से है। ये इसका ओरिजिनल वेबसाइट है और इस स्कूल के वेबसाइट के रिक्रूटमेंट सेक्शन पे जब आप जाएंगे, ये देखिए रिक्रूटमेंट सेक्शन है यहाँ पे, तो जब आप यहाँ रिक्रूटमेंट सेक्शन के ऊपर जाते हैं तो ये अपना रिक्वायरमेंट हमें बताता है कि इस स्कूल में किन सब्जेक्ट्स के अंदर वैकेंसी है और उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो ये मैं आपको बताता हूं, लेकिन एक बात जरूर है कि मदर इंटरनेशनल स्कूल बहुत ही फेमस स्कूल है। और ये देखिए ये खुल चुका है और ये बताता है कि applications are invited from experienced, dedicated and committed professionals for the following post. PRT सभी सब्जेक्ट्स में जरूरत है, TGT English, PGT English, PRT special educator, TGT art में और TGT सोशल साइंस में विथ स्पेशलाइजेशन इन ज्योग्राफी। इन सारे सब्जेक्ट्स में PGT, TGT और PRT की जरूरत है।
अब ये कहते हैं क्लिक here for details. तो इन सब्जेक्ट्स की जो रिक्वायरमेंट है उसके लिए जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि अगला पेज खुलेगा और यहाँ ये अपनी रिक्वायरमेंट इन्होंने बताई हुई है। ये सारे सब्जेक्ट्स हैं जहां वैकेंसी है और ये कहते हैं कि qualification, salary and perks as per Delhi government rule, यानी कि सरकार के नियमों के अनुसार ही आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, सैलरी भी उसी हिसाब से आपको मिलेंगी और अदर पर्क्स भी आपको मिलेंगे। दो साल का टीचिंग एक्सपीरियंस अगर आपके पास है किसी इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाने का, तो ये कंपलसरी क्वालिफिकेशन नहीं है, ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है। एक खास बात इन्होंने कही है कि knowledge of the use of latest technology in teaching is essential. So computer, basically computer का नॉलेज आपके पास होना चाहिए और दूसरी जो लेटेस्ट पेडागोजिकल स्किल्स होती हैं वो भी आपके पास होनी चाहिए। Only shortlisted candidates will be called for interview. इन्होंने बड़े साफ शब्दों में ये बात कही है कि सिर्फ इंटरव्यू होगा और जिन कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा उन्हीं को यहाँ इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इन्होंने एक खास बात कही है कि जब आप फॉर्म भरें तो अपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्लास टेन से शुरू करें, class twelve, graduation, post graduation, BEd और सीटेट, जिस तरह की रिक्वायरमेंट हो उस तरह से आप जरूर फिल करें और साथ में अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी जरूर अपलोड करें और ध्यान रखें कि आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो, इनकम्प्लीट ना हो, अदरवाइज वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और लास्ट डेट यहाँ 31 मई 2024 लिखी हुई है, इसका ध्यान रखें और आप अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक कर सकते हैं। तो ये हमने बात की the Mothers International Public School के वैकेंसी के बारे में। अब चर्चा करते हैं एक अगले स्कूल के बारे में और अगला स्कूल जहां वैकेंसी आई है वो ये है, देखिए, दून Public school. और दून Public school में जब आप कैरियर सेक्शन पे जाते हैं तो ये वाला पेज आपका ओपन होता है जो आपके सामने खुला हुआ है। देखिए यहाँ रिक्वायरमेंट है पीजीटीज की। अगर हम बात करें तो PGT English, PGT psychology, PGT sociology, PGT economics, PGT physical education. TGT की हम बात करें तो TGT मैथ्स, TGT इंग्लिश और TGT सोशल साइंस की आवश्यकता है इनको। साथ साथ TGT संस्कृत, TGT हिंदी और TGT कंप्यूटर साइंस की भी वैकेंसी यहाँ पर है। इसके अलावा प्राइमरी टीचर्स का रिक्वायरमेंट है इंग्लिश में, साइंस में, मैथ्स में, आर्ट एंड क्राफ्ट में, डांस और वेस्टर्न म्यूजिक में प्राइमरी टीचर्स की आवश्यकता है। इसके साथ साथ NTT या Montessori trained pre primary teacher की भी आवश्यकता यहां पर में है। इसके साथ नॉन टीचिंग पोस्ट में ये देखिए बैंड मास्टर की जरूरत है, एजुकेशनल काउंसिल की जरूरत, काउंसिलर की जरूरत है, फ्रंट डेस्क एग्जीक्यूटिव की जरूरत है और यहाँ हॉस्टल वार्डन की भी जरूरत है, boys and girls both hostel के लिए। साथ साथ एटीएल इंचार्ज की भी जरूरत है, यानी कि टीचर्स के साथ साथ नॉन टीचिंग पोस्ट की भी वैकेंसी यहाँ पर है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए ग्रेजुएट आपको होना चाहिए या फिर पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए, बीएड भी होना जरूरी है। इंग्लिश स्पीकिंग में आपकी फ्लुएंसी होनी चाहिए, राइटिंग स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए अंग्रेजी में, ये सभी पोस्ट की रिक्वायरमेंट है। और टीचिंग एक्सपीरियंस प्रेफरेबल क्वालिफिकेशन है, कंपलसरी क्वालिफिकेशन नहीं है। सैलरी और पर्क्स के बारे में ये कहते हैं कि it will be commensurate with experience and qualification. आप अपना ईमेल भेज सकते हैं इस स्कूल को अपने रिज्यूमे के साथ। और यहाँ पर मैं इन्होंने ये ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए बना रखा है, यहाँ अपना ये फॉर्म भर दीजिए, आपका फुल नेम, आपका पोस्ट जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, आपका subject, phone number, email, city, और आप अपना जो आपका रिज्यूमे है उसको यहाँ अपलोड कर दीजिए और इसको यहाँ पर सबमिट कर दीजिए, तो आपका एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट हो जाएगा। तो ये दून Public school पश्चिम विहार की वैकेंसी थी। अब देखते हैं अगली वैकेंसी कहाँ की है। ये देखिए, अगली वैकेंसी जीडी गोयनका Public school की है और जीडी गोयनका Public school गुरुग्राम की ये वैकेंसी है। जब आप इसके करियर सेक्शन पे जाते हैं तो ये देखिए यहाँ पर मैं करियर सेक्शन के ऊपर हम जाते हैं तो यहाँ एक पेज खुलता है, ये वाला। ये देखिए GD Goenka public school, walk in interview है यहाँ पर, सेक्टर 48 गुरु, गुरुग्राम में ये स्कूल है। और यहाँ देखिए PGT साइकोलॉजी और मैथ्स की जरूरत है, TGT science, social science, Hindi और मैथ्स की जरूरत है, PRT जनरल की आवश्यकता है यहाँ पे, नर्सरी और प्री प्राइमरी टीचर की भी वैकेंसी है, ईवीजीसी की भी वैकेंसी है और नॉन टीचिंग स्टाफ में ऑफिस असिस्टेंट की जरूरत है और डे केयर टीचर की जरूरत भी है। सैटरडे इलेवेंथ मई को 9 बजे से लेकर के 1 बजे तक इंटरव्यू होगा जीडी गोयनका Public school सेक्टर 48 गुरुग्राम में। तो जब आप इंटरव्यू के लिए जाएं तो अपना बायोडाटा और रिसेंट फोटोग्राफ जरूर साथ में लेके जाएं। और यदि आपने पहले इस फॉर्म को भरा हुआ है तो आप सीधे इंटरव्यू के लिए जाइए, अलग से आपको फॉर्म भरने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों आज हमने दिल्ली एनसीआर के तीन इंपॉर्टेंट स्कूलों के वैकेंसी के बारे में देखा। अगर आप एलिजिबल हैं तो ये फॉर्म जरूर भरिए और इंटरव्यू की तैयारी कीजिए। All the best.